नमस्कार, मैं हूं दीपाली श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com के इस खास कार्यक्रम suniyecinema में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस खास कार्यक्रम में हम आपको बताने जा रहे हैं इस हफ्ते की बॉलीवुड की खास खबरों के बारे में। amazon prime video पर पिछले हफ्ते रिलीज हुई वेब सीरीज tandav विवादों में बुरी तरह से घिरी हुई है। सीरीज को लेकर विवाद इतना बढ़ गया है कि निर्देशक अली अब्बास जफर ने लोगों से माफ़ी भी मांग ली। इसके साथ ही सीरीज से विवादित सीन्स को भी हटा दिया गया। पहले आपको इस विवाद के बारे में बता देते हैं। वेब सीरीज में नारायण और भगवान शिव के रूप में एक्टर जिशान अय्यूब के बीच एक संवाद को दिखाया गया था, जिसमें नारायण ने भगवान शिव से कहा था कि सोशल मीडिया पर भगवान राम के फॉलोअर्स काफ़ी बढ़ते जा रहे हैं, कुछ कीजिए प्रभु। इस पर शिव कहते हैं, क्या करूं, मैं अपनी तस्वीर बदल दूं क्या? इस सीन को देखने के बाद लोगों ने हिंदू देवी देवताओं का अपमान और लोगों की भावनाएं आहत होने की बात कही थी। इसके बाद निर्देशक अली अब्बास ने लोगों से माफ़ी मांगी और माफ़ी मांगते हुए उन्होंने कहा, वेब सीरीज tandav पूरी तरह एक काल्पनिक कहानी है और इसका किसी भी व्यक्ति या घटना से जुड़ना महज एक संयोग है। इस वेब सीरीज की कास्ट या क्रू का किसी भी जीवित या मृत व्यक्ति, जाति, समाज, धर्म या धार्मिक विचारों, किसी संस्थान, किसी राजनीतिक पार्टी या राजनीतिक व्यक्ति की भावनाओं को ठेस पहुंचाने का उद्देश्य नहीं है। इस शो की पूरी कास्ट और क्रू जनता की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए अनजाने में उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए माफ़ी मांगती है। माफ़ीनामा के बाद सीरीज से विवादित सीन्स को भी हटा दिया गया, लेकिन ये विवाद यहाँ भी नहीं थमा, बल्कि लखनऊ, नोएडा के बाद मुंबई में भी इसके निर्देशक और लेखक के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी गई। मुंबई पुलिस, यूपी पुलिस की विशेष टीम मामले की जांच में जुटी हुई है और शुक्रवार को लखनऊ पुलिस ने डायरेक्टर अली अब्बास जफर, लेखक गौरव सोलंकी और हिमांशु मेहरा का लिखित बयान भी दर्ज किया। इन तीनों ने सामने से यूपी पुलिस से संपर्क कर अपना बयान दर्ज कराया। इसके बाद लखनऊ पुलिस की टीम amazon prime video के दफ्तर भी गई थी, लेकिन कंटेंट हेड अपर्णा पुरोहित दिल्ली में है, जिनसे संपर्क नहीं हो पाया। फिलहाल इस पूरे मामले में अभी भी जांच चल रही है और आगे इसमें क्या अपडेट आएगा वो हम आपको अपडेट कर देंगे। एक्ट्रेस kangna ranaut कभी अपने किसी बयान को लेकर सुर्खियों में रहती हैं तो कभी किसी ट्वीट को लेकर, और इन दिनों एक्ट्रेस फिर से अपने ट्वीट्स को लेकर सुर्खियों में है। दरअसल वेब सीरीज tandav को लेकर विवाद चल रहा है और ऐसे में कई लोगों की प्रतिक्रिया सोशल मीडिया पर देखने को मिल रही है। एक्ट्रेस kangna ranaut ने भी सीरीज tandav को लेकर एक ट्वीट किया और लिखा कि भगवान कृष्ण ने भी शिशुपाल की निन्यानवे गलतियों को माफ़ किया था, पहले शांति फिर क्रांति, ये उनके सिर कलम करने का वक्त है। जय श्री कृष्ण। कंगना ने ये ट्वीट सूचना और प्रसारण मंत्रालय के उस बयान को लेकर किया था जिसमें मंत्रालय की ओर से कुछ दृश्यों में हिंदू देवी देवताओं के अपमान को लेकर लगे आरोपों का मेकर्स को जवाब देने के लिए कहा गया था, जिसके बाद ट्विटर ने kangna ranaut के खिलाफ एक्शन ले लिया और उनके अकाउंट को कुछ घंटों के लिए रीड ओनली मोड में डाल दिया गया था। हालांकि बुधवार को कंगना के ट्विटर हैंडल से प्रतिबंध हटा दिया गया था, लेकिन जब तक अकाउंट बंद रहा तब तक सोशल मीडिया पर kangna ranaut account suspend trend होता रहा।
इसके साथ ही जावेद अख्तर की ओर से दायर मानहानि केस पर मुंबई पुलिस ने kangna ranaut को समन जारी किया है। इस समन पर भी एक्ट्रेस ने प्रतिक्रिया दी और कहा कि मैं तुम सब भेड़ियों को छोड़ूंगी नहीं। आपको बता दें कि गीतकार जावेद अख्तर ने बीते साल नवंबर में kangna ranaut के खिलाफ मानहानि का केस दर्ज कराया था। जावेद अख्तर का कहना है कि kangna ranaut ने उन्हें लेकर अपमानजनक और आधारहीन टिप्पणियां की हैं। फिलहाल kangna ranaut के खिलाफ कई सारी केस दर्ज हो चुके हैं। इस बात का उन्होंने खुद खुलासा किया है। सोशल मीडिया पर उन्होंने ट्वीट किया ट्विटर पे और उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ इतने सारे, मुझे इतने सारे समन मिल रहे हैं, इतने सारे एफआईआर दर्ज हो चुकी हैं, बस अब मुझे रह गया है तो जेल में डालना। और इन सभी केसों में आगे क्या होगा ये फ़िलहाल अभी तक कुछ पता नहीं है, लेकिन इस पर लगातार कार्रवाई चल रही है। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर ये है कि amazon prmive video पर अक्टूबर 2020 में रिलीज हुई वेब सीरीज मिर्ज़ापुर एक बार फिर सुर्खियों में आ गई है। सीरीज मिर्ज़ापुर के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया है। कोर्ट की ओर से ओटीटी प्लेटफॉर्म अमेजॉन प्राइम, केंद्र सरकार और सीरीज के निर्देशक को नोटिस भेज दिया गया है। याचिका में ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ रही फिल्मों और सीरीज के कंटेंट को रेगुलेट करने की मांग रखी गई है। बता दें कि याचिका मिर्ज़ापुर के एक निवासी ने दाखिल की है। याचिकाकर्ता एस के कुमार ने अपनी अर्जी में कहा है कि वेब सीरीज में मिर्ज़ापुर शहर को आतंकी और अवैध गतिविधियों में लिप्त शहर दिखाया गया है, जो कि जनपद की छवि को खराब करता है। इस पूरे मामले को लेकर amazon prmive video के साथ शो के निर्माता रितेश सिधवानी, फरहान अख्तर और भौमिक गोडवालिया पर मुकदमा दर्ज किया गया है। मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एस ए बोबड़े की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने मामले में नोटिस जारी कर दिया है। आपको बता दें कि 23 अक्टूबर 2020 को मिर्ज़ापुर का दूसरा सीजन रिलीज किया गया था और उस वक्त भी सीरीज को लेकर विवाद हुआ था और लोगों ने इसे बायकॉट करने की मांग भी की थी, लेकिन फिर ये मामला शांत हो गया था। सीरीज का पहला सीजन साल 2018 में रिलीज किया गया था और अब इसका तीसरे सीजन का लोगों को इंतजार है। फिलहाल इस विवाद में आगे और नया क्या होना है ये भी पता नहीं, लेकिन इसको लेकर ये विवाद काफ़ी बढ़ चुका है और लोगों पर मुकदमा भी दर्ज हो गया है। पिछले दिनों एक्टर सोनू सूद को बीएमसी की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया था, जिसके बाद एक्टर ने बॉम्बे हाई कोर्ट का रुख किया था, लेकिन अब उन्हें वहां से भी राहत नहीं मिली। बॉम्बे हाई कोर्ट ने सोनू सूद की याचिका पर सुनवाई करते हुए उनकी अपील और अंतरिम याचिका को खारिज कर दिया, जिसमें उन्होंने जुहू स्थित अपनी आवासीय इमारत में कथित अवैध निर्माण को लेकर बीएमसी के नोटिस को चुनौती दी थी। दरअसल सोनू सूद ने बीएमसी के आदेश के इतर कोर्ट से कम से कम 10 हफ्ते का वक्त मांगा था, जिस पर कोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा, आप बहुत लेट हो गए हैं। हाई कोर्ट से याचिका खारिज होने के बाद सोनू सूद ने अब सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। तो वहीं एक्टर के वकील विनीत ढांडा ने बताया कि हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने का मुख्य आधार यही है कि बीएमसी द्वारा ये माना जा रहा है कि सोनू उस संपत्ति के मालिक नहीं है, जबकि उन्हें नोटिस एक मालिक के तौर पर ही जारी किया गया है। उन्होंने आगे कहा कि ये सोनू सूद की छवि को बिगाड़ने का एक प्रयास है और बिल्डिंग के अंदर बदलाव स्वरूप कोई काम करने के लिए किसी भी इजाज़त की ज़रूरत नहीं पड़ती।
आपको बता दें कि बीएमसी का आरोप है कि सोनू सूद की छह मंजिला बिल्डिंग शक्ति सागर में जानबूझकर बदलाव किया गया है और उस होटल में तब्दील कर दिया गया है और इसके लिए सोनू सूद ने कोई भी परमिशन नहीं ली है। इस सबको लेकर बीएमसी ने उन्हें नोटिस जारी किया था, जिसका पहले उन्होंने जवाब नहीं दिया और अब इस पर उन्हें फिर से नोटिस भेजा गया था। फिलहाल इस मामले पर अभी कार्रवाई चल रही है और सुप्रीम कोर्ट से सोनू सूद को राहत मिलती है या नहीं, ये भी कुछ कहा नहीं जा सकता। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर ये है कि फिल्म डायरेक्टर साजिद खान का विवादों से पुराना नाता रहा है और अब एक बार फिर से वो चर्चा में है। दरअसल बीबीसी ने दिवंगत actress जिया खान सुसाइड केस को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री यूनाइटेड किंगडम में रिलीज की है, जिसमें जिया खान के परिवार के लोग दिखाए गए हैं और इसी सीरीज में जिया खान की बहन करिश्मा ने साजिद खान पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि साजिद खान ने जिया को काफ़ी सेक्सुअल हैरेस किया और एक बार उन्होंने जिया से कपड़े उतारने को कहा था। करिश्मा के इस खुलासे के बाद साजिद खान एक बार फिर से आरोपों के घेरे में आ गए। इसके साथ ही एक्ट्रेस शर्लिन चोपड़ा ने भी साजिद खान पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए। उन्होंने बताया कि करीब छः साल पहले जब वो साजिद से मिली थी, उस दौरान डायरेक्टर ने उनके साथ काफ़ी गलत व्यवहार किया था। आपको बता दें कि पहली बार नहीं है जब साजिद खान पर ऐसे गंभीर आरोप लगे हैं। इसके पहले साल 2018 में जब मूवमेंट मीटू मूवमेंट के दौरान कई एक्ट्रेस, पत्रकार और एक मॉडल ने भी फिल्म डायरेक्टर पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए थे। फिलहाल उस वक्त भी सबको कुछ हुआ नहीं था, लेकिन साजिद खान का नाम उस वक्त भी काफ़ी चर्चा में रहा है और इन दिनों भी वो काफ़ी सुर्खियों में बने हुए हैं। जिया खान पर रिलीज़ हुई डॉक्यूमेंट्री की बात करें तो बीबीसी की तरफ से इस डॉक्यूमेंट्री को यूके में रिलीज़ किया गया है और भारत में अभी लोग इसे नहीं देख सकते और इसका नाम डेथ इन बॉलीवुड रखा गया है, जिसमें जिया खान के परिवार के साथ साथ सूरज पंचोली और भी कई लोगों का इंटरव्यू शामिल किया गया है। फिलहाल बॉलीवुड की खास खबरों में आज इतनी ही खबरें थीं जो मैंने आपको बता दी। अगले हफ्ते मैं फिर से हाजिर होंगी सत्य हिंदी डॉट कॉम के खास कार्यक्रम suniyecinema के साथ। तब तक आप बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ। नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।